Hello friends, आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। आज हम पढ़ेंगे the National Investigation Agency Act 2008। ये एक ऐसा एक्ट है जो कि सिर्फ और सिर्फ ये पर्टिकुलर एजेंसी को बनाने के लिए बनाया गया है। मतलब एक NIA, जिसको National Investigation Agency के नाम से जाना जाता है, इस एजेंसी का फॉर्मेशन इस एक्ट के अंतर्गत किया गया है। तो इसमें टोटल फाइव चैप्टर्स हैं, ट्वेंटी सिक्स सेक्शंस हैं और एक शेड्यूल है। फाइव चैप्टर में जब आते हैं अपन, तो पहला जो चैप्टर है वो डील करता है प्रीलिमिनरी से। प्रीलिमिनरी में सिर्फ और सिर्फ दो सेक्शन है, एक शॉर्ट टाइटल और एक डेफिनेशन। वहीं जब अपन आते हैं सेकंड चैप्टर में, तो सेकंड चैप्टर डील करता है National Investigation Agency के बारे में। सेक्शन थ्री से लेके सेक्शन फाइव तक बताया गया है National Investigation Agency के बारे में। चैप्टर नंबर टू, तो आप लोग को प्री पॉइंट ऑफ व्यू से ये पूछा जा सकता है कि कौन से चैप्टर के अंतर्गत National Investigation Agency का कॉन्स्टिट्यूशन किया गया है, तो चैप्टर नंबर भी पूछा जा सकता है। तो ये है चैप्टर नंबर टू। ऑप्शन में चैप्टर नंबर थ्री और चैप्टर नंबर फोर ये सब भी आ सकते हैं, तो आपको चैप्टर नंबर टू इंपॉर्टेंट रखना है, क्योंकि प्री पॉइंट ऑफ व्यू में ये सारे चैप्टर्स के नाम इंपॉर्टेंट होते हैं। तो चैप्टर टू था National Investigation Agency. Chapter three में जब आते हैं तो चैप्टर थ्री बताता है investigation by National Investigation Agency, NIA कैसे इन्वेस्टिगेट करेगी वो बताया है चैप्टर नंबर थ्री में, जो कि सेक्शन नंबर सिक्स से लेकर सेक्शन नंबर टेन तक है। अब आते हैं चैप्टर नंबर फोर में। चैप्टर नंबर फोर में स्पेशल कोर्ट, क्योंकि NIA का काम होता है इन्वेस्टिगेशन करके, बस अब जो भी ऑफेंस हुआ है उसमें इन्वेस्टिगेट करना। इन्वेस्टिगेट करके वो कहाँ पे पेश करेंगे, तो वो कोर्ट में पेश करेंगे। तो वो कौन सा कोर्ट होगा, तो स्पेशल कोर्ट होगा। स्पेशल कोर्ट का गठन कहाँ पे होगा या फिर कॉन्स्टिट्यूशन कहाँ पे होगा, तो चैप्टर नंबर फोर के अंतर्गत ये सब चीज़ें बताई गई है कि प्लेस ऑफ sitting क्या होगा, जुरिस्डिक्शन क्या होगा, पावर क्या होगा Special Courts का। तो ये सारी चीज़ें जो स्पेशल कोर्ट से रिलेटेड है वो सेक्शन नंबर इलेवन से लेकर सेक्शन नंबर ट्वेंटी टू तक डील की गई हैं। और अब आते हैं चैप्टर नंबर फाइव में। चैप्टर नंबर फाइव आखिरी चैप्टर सभी का मिसलेनियस होता है, तो इसमें भी सेम चीज़ है, मिसलेनियस है चैप्टर नंबर फाइव, जो कि सेक्शन नंबर ट्वेंटी थ्री से लेकर ट्वेंटी सिक्स तक है और एक शेड्यूल है इसमें। तो जैसे कि हमने देख लिया है कि टोटल ट्वेंटी सिक्स सेक्शन है, फाइव चैप्टर्स हैं और एक शेड्यूल है। अब आते हैं हम इसके सेक्शन नंबर वन में। तो सेक्शन नंबर वन क्या बोलते हैं? सेक्शन नंबर वन है short title extent and application से रिलेटेड। शॉर्ट टाइटल इसका जैसे कि हमने पहले पढ़ चुका है, National Investigation Agency Act 2008 है। एक्सटेंड में बता देंगे तो ये एक्सटेंड है होल ऑफ इंडिया पे, और एक्सटेंड में से क्वेश्चन आपका बन सकता है, ध्यान रखिएगा। होल ऑफ इंडिया के साथ साथ ये कहाँ कहाँ अप्लाई होता है, तो ये बता दीजिए कि to the citizen of India outside India, मतलब ऐसे सिटीजन ऑफ इंडिया जो बाहर रहते हैं, आउटसाइड इंडिया रहते हैं, उनके ऊपर भी ये एप्लीकेशन होता है इसका, इस एक्ट का।
To person in the service of government wherever they may be, मतलब कहीं पे भी हों अगर वो गवर्नमेंट की सर्विस में है तो उनके ऊपर यह एक्ट एप्लीकेबल होगा। Person on ships and aircrafts registered in India wherever they may be, कोई भी शिप या फिर एयरक्राफ्ट जो कि इंडिया में रजिस्टर्ड है वो कहीं पे भी होंगी उनके ऊपर भी ये एक्ट एप्लीकेबल होगा। अब हम देखते हैं सेक्शन नंबर टू में। सेक्शन नंबर टू में क्या बात करता है? सेक्शन टू का जो क्लॉज ए है वो डील करता है एजेंसी। टू ए में डिफाइन किया गया एजेंसी। एजेंसी क्या होगी, जो कि सेक्शन नंबर थ्री में National Investigation Agency कॉन्स्टिट्यूट की जा रही है, उसको as a word agency define किया गया है। तो जहाँ कहीं भी आप एजेंसी देखेंगे वो उसका मतलब यही होगा कि वो NIA की बात कर रहे हैं। उसके बाद टू बी में बताया गया कोड। ये कोड कहीं पे भी अगर लिखा होगा तो डेफिनेशन में उस कोड का मतलब ये बताया गया कि जो कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर है 1973 का, उसको इस कोड के टर्म पे हर जगह डिनोट किया जाएगा। टू सी में बता दिया गया high court. High court means high court within whose jurisdiction special court is situated. ऐसा हाई कोर्ट जिसके जुरिस्डिक्शन में स्पेशल कोर्ट सिचुएट है उस हाई कोर्ट की बात की जा रही। अब आते हैं टू डी में। टू डी में प्रिस्क्राइब्ड के बारे में बताया। प्रिस्क्राइब्ड क्या होगा? प्रिस्क्राइब्ड बाय रूल्स होगा। Two E public prosecutor. Public prosecutor में क्या आएगा? तो PUBLIC PROSECUTOR और एडिशनल PUBLIC PROSECUTOR और स्पेशल PUBLIC PROSECUTOR. तो यहाँ पे आप ध्यान रखेंगे, आपका टू ई पूछा जा सकता है कि टू ई जो है PUBLIC PROSECUTOR डील कर रहा है तो उसमें कौन कौन सा आता है, तो उसमें PUBLIC PROSECUTOR भी आता है, एडिशनल भी आते हैं, स्पेशल भी आते हैं, जो कि सेक्शन नंबर फिफ्टीन में डिफाइन किया गया है, जिसको सेक्शन फिफ्टीन में अपॉइंट किया गया, सॉरी। टू एफ में आते हैं तो टू एफ में शेड्यूल के बारे में बताया, तो शेड्यूल जो कि इस एक्ट का शेड्यूल है। टू जी में जो शेड्यूल ऑफेंसेस हैं, जो कि जो ऑफेंसेस शेड्यूल में डिफाइंड किए गए हैं वो शेड्यूल ऑफेंस के नाम से जाने जाएंगे। टू एच में बता दिया गया स्पेशल कोर्ट। स्पेशल कोर्ट जो कि कॉन्स्टिट्यूट किया जा रहा है सेक्शन 11 के अंतर्गत या फिर सेक्शन 22 के अंतर्गत, तो वो स्पेशल कोर्ट होगा टू एच में। तो आपको सबसे इंपॉर्टेंट है टू ए पूछा जा सकता है, टू ई पूछा जा सकता है और टू एच पूछा जा सकता है और टू जी भी पूछा जा सकता है। शेड्यूल ऑफेंस मुझे ऐसा लगता है कि ये सारे जो टर्म्स हैं ये आपके एक्ट में सबसे ज़्यादा यूज़ किए गए हैं, तो इनको पूछे जाने के चांसेस भी ज़्यादा हैं। तो आप इनके कम से कम जो पॉइंट्स हैं वो आप देख के जाइएगा। उसके बाद हम आते हैं सेक्शन नंबर थ्री में। अब जैसा कि हमने चैप्टर के नाम से ही समझ लिया है कि चैप्टर नंबर टू है जो वो डील करता है National Investigation Agency से, तो अब NIA का जो कॉन्स्टिट्यूशन होगा वो सेक्शन नंबर थ्री में होगा। तो सेक्शन नंबर थ्री यही बात करता है constitution of National Investigation Agency. तो सेक्शन जो थ्री है वो ये बोलता है कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो कॉन्स्टिट्यूट करेगी एक स्पेशल एजेंसी का, उसका नाम होगा National Investigation Agency और इसका काम होगा इन्वेस्टिगेशन और प्रोसिक्यूशन करना ऑफेंसेस के, उन ऑफेंसेस के जो कि स्पेसिफाइड किए गए हैं शेड्यूल में। तो यहाँ पे बात किया गया है National Investigation Agency का, तो सिंपल आपको याद रखना है कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट कॉन्स्टिट्यूट करेगी इसको।
सेक्शन थ्री का जो क्लॉज टू है वो ये बोलता है subject to any orders which the state government may make officers of the agency shall have throughout the India. मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट अगर ऑर्डर करे तो जो एजेंसी है उसके पास throughout India in relation to the investigation of schedule offences, जो शेड्यूल ऑफेंसेस हैं और उनको अरेस्ट करने का पर्सन को, या फिर ऑल पावर ड्यूटीज प्रिविलेजेस और liabilities which police officers have in connection with the investigation of offences committed therein, तो उनके पास अगर सेंट्रल गवर्नमेंट चाहे तो सारे पावर्स को दे सकती है। और कोई भी ऑफिसर होगा एजेंसी का या फिर उसके ऊपर उस और above the rank of sub inspector, sub inspector के रैंक के अबव का, subject to any order with the state central government may make exercise throughout India, मतलब जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट ऑर्डर करेगी उसको एक्सरसाइज कर सकता है थ्रू आउट इंडिया। और उस any of the powers of officer in charge of police station in the area which he is present for the time being and when so exercising such power subject to any such order be deemed to be an officer in charge of police station discharging the function or officer within the limits of the stations. तो यहाँ पे सिंपल ये बताया गया कि सेंट्रल गवर्नमेंट पावर डिलीवर कर रही है। ये था सेक्शन नंबर थ्री। अब आते हैं हम सेक्शन नंबर फोर में। सेक्शन नंबर फोर जो डील करता है वो है सुपरिटेंडेंट से। सुपरिटेंडेंस पावर किसके पास होगी? तो जो ऐसा कि हम देख सकते हैं कि सुपरिटेंडेंस जो होगी एजेंसी का जो सुपरिटेंड करेगा तो वो कौन करेगा? तो सेंट्रल गवर्नमेंट करेगी। उसके बाद जो इसका सेक्शन फोर का जो क्लॉज टू है वो ये बोलता है जो administration of agency shall vest in an officer designated as director general, मतलब एजेंसी का जो एडमिनिस्ट्रेशन किया जाएगा वो किसके ऊपर वेस्ट किया जाएगा? एक ऑफिसर जिसका पद होगा, जिसको डेजिग्नेट किया जाएगा एज डायरेक्टर जनरल, जो कि अपॉइंट किया जाएगा सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। तो ये था सेक्शन नंबर फोर। अब आते हैं हम सेक्शन नंबर फाइव में, manner of constitution of agency and conditions of service of members. तो manner of constitution of agency, किस मैनर पे कॉन्स्टिट्यूशन किया जाएगा और क्या कंडीशन होंगे सर्विस ऑफ मेंबर्स का, ये सब चीज़ कौन डिसाइड करेगा? तो as such manner as may be prescribed and condition of service as may be employed in the agency shall be such as may be prescribed. तो यहाँ पे सीधा साफ बता दिया गया कि जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट प्रिस्क्राइब करेगी वैसा ही होगा, और जो इसके एक्ट के प्रोविजंस में दिया हुआ है वैसा किया जाएगा। तो ये था सेक्शन नंबर फाइव, ये खास इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए। सेक्शन नंबर थ्री में कॉन्स्टिट्यूशन इंपॉर्टेंट है और सेक्शन नंबर फोर में सुपरिटेंडेंस इंपॉर्टेंट है। इसके सिवा इस चैप्टर में और कुछ भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। अब हम आते हैं चैप्टर नंबर थ्री में। चैप्टर नंबर थ्री डील करता है investigation by national investigation agency. तो सेक्शन नंबर सिक्स क्या बोलता है? इन्वेस्टिगेशन किया जाएगा किसका? शेड्यूल ऑफेंसेस का। शेड्यूल ऑफेंसेस क्या होते हैं? जो ऑफेंसेस शेड्यूल में डिफाइन है।
ऑन रिसिप्ट ऑफ इंफॉर्मेशन, अगर कोई इंफॉर्मेशन आती है under section 154 of the code, मतलब सीआरपीसी के 154 जिसमें एफआईआर का जिक्र किया जाता है, वो इंफॉर्मेशन अगर मिलती है और वो रिलेट करती है किससे, शेड्यूल ऑफेंस से, तब ऑफिसर इंचार्ज ऑफ जो पुलिस स्टेशन है वो फॉरवर्ड करेगा एक रिपोर्ट किसको, स्टेट गवर्नमेंट को। तो ये आपके लिए इम्पोर्टेंट है, जब भी कोई इन्फॉर्मेशन आएगी 154 में तो ऑफिसर इंचार्ज मतलब जो पुलिस थाने का इंचार्ज होता है वो, वो एक रिपोर्ट बनाएगा और फॉरवर्ड करेगा किसको, स्टेट गवर्नमेंट को। अब स्टेट गवर्नमेंट उस रिपोर्ट का क्या करेगी, तो जो स्टेट गवर्नमेंट है उस रिपोर्ट को फॉरवर्ड करेगी, forward the report to central government as expeditiously as possible, जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी सेंट्रल गवर्नमेंट को वो रिपोर्ट भेज देगी। जैसे ही रिपोर्ट मिलेगी, receipt of report from the central state government, central government determine on the basis of information made available by the state government और receipt from other sources within 15 days. यहाँ पे जो 15 डेज है ये इंपॉर्टेंट है, within 15 days from the date of receipt of the report whether the offence is a schedule offence or not, and also whether having regard to gravity of offence and other relevant fact it is a fit case to be investigated by agency. अब 15 दिन के अंदर ये डिसाइड हो जाएगा कि जो ऑफेंस अगर वो शेड्यूल ऑफेंस है या नहीं है, और अगर है तो क्या ग्रेविटी का ऑफेंस है या फिर क्या रिलेवेंट फैक्टर्स हैं जो कि इस केस को इन्वेस्टिगेट किया जाना चाहिए इस एजेंसी के द्वारा, ये बताते हैं। तो ये चीज़ 15 दिन के अंदर करनी होगी। अब आते हैं कि वेयर द सेंट्रल गवर्नमेंट अगर ओपिनियन है कि जो ऑफेंस है वो शेड्यूल ऑफेंस है और फिट केस है इन्वेस्टिगेटेड बाय एजेंसी के द्वारा, मतलब एजेंसी के लिए फिट है कि ये इन्वेस्टिगेट किया जाए उसी इसी एजेंसी के द्वारा, तो सेंट्रल गवर्नमेंट तब इस एजेंसी को डायरेक्ट करेगी कि जाइए और इन्वेस्टिगेट कीजिए उस ऑफेंस को। तो ये था क्लॉज नंबर 4। अब आते हैं क्लॉज नंबर 5 में। क्लॉज नंबर 5 में बता दिया गया है कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट है अगर उसको ओपिनियन कुछ लगता है कि कहीं पे शेड्यूल ऑफेंस कमिट हो रहा है which is required to be investigated under this act, और इस एक्ट के अंतर्गत इन्वेस्टिगेट किया जाना चाहिए, तब वो सुओ मोटो डायरेक्ट किया, कर सकता है एजेंसी को to investigate the said offence. मतलब ज़रूरी नहीं है कि वहाँ पे पुलिस थाने में पहले रिपोर्ट हो, उसके बाद वो रिपोर्ट स्टेट गवर्नमेंट को जाए, फिर सेंट्रल गवर्नमेंट के पास आए। सेंट्रल गवर्नमेंट ऐसा डायरेक्ट भी कर सकती है। और जब भी क्लॉज 4 या फिर क्लॉज 5 का ऑर्डर हो जाता है, क्लॉज 4 और क्लॉज 5 में जो सेंट्रल गवर्नमेंट अगर डायरेक्ट कर देती है एजेंसी को, तब उस ऑर्डर के होने के बाद जो स्टेट गवर्नमेंट और कोई भी अदर पुलिस ऑफिसर जो कि स्टेट गवर्नमेंट का है इन्वेस्टिगेट जो कि इन्वेस्टिगेट कर रहा हो उस ऑफेंस को, अब वो प्रोसीड नहीं करेगा with the investigation and so shall forthwith transmit the relevant document and records to the agency, और सारे डॉक्यूमेंट्स को एजेंसी को सौंप देगा। For the removal of doubts it is hereby declared that till the agency take up the investigation of the case it is shall be the duty of officer in charge of police station to continue the investigation. जब तक एजेंसी टेक अप नहीं कर लेती केस के इन्वेस्टिगेशन को, तब तक उस ऑफिसर इंचार्ज की ड्यूटी होगी कि वो कंटिन्यू करता रहे अपना इन्वेस्टिगेशन को। तो ये था सेक्शन नंबर सिक्स। सेक्शन नंबर सेवन क्या बोलता है? सेक्शन नंबर सेवन बोलता है कि पावर टू ट्रांसफ़र, ट्रांसफ़र करने का पावर होगा इन्वेस्टिगेशन को, किसको? स्टेट गवर्नमेंट को। जब भी इन्वेस्टिगेशन चल रहा हो, इन्वेस्टिगेशन चल रहा हो किसी ऑफेंस पे इस एक्ट के अंतर्गत, तब जो एजेंसी है वो ग्रेविटी ऑफ ऑफेंस को देखते हुए और अदर रिलेवेंट फैक्टर को देखते हुए अगर उसको लगता है एक्सपीडियंट टू डू सो, तब रिक्वेस्ट कर सकती है स्टेट गवर्नमेंट को कि वो एसोसिएट करे, मतलब हेल्प करे इस इन्वेस्टिगेशन में, associate itself with the investigation. अगर एजेंसी को लगता है तो वो रिक्वेस्ट करेगी स्टेट गवर्नमेंट को। अब आते हैं क्लॉज बी में। क्लॉज बी में बोला है कि with the previous approval of central government, central government के प्रीवियस अप्रूवल के बाद जो एजेंसी है वो ट्रांसफ़र कर सकती है केस को, किसको? स्टेट गवर्नमेंट को इन्वेस्टिगेशन और Trial करने के लिए। तो ये एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है। क्या एजेंसी वापस स्टेट गवर्नमेंट को दे सकती है? तो हाँ, दे सकती है। तो प्री में आपको ये पूछा जा सकता है कि ट्रांसफ़र का पावर एजेंसी के पास, इन्वेस्टिगेशन ट्रांसफ़र का पावर स्टेट गवर्नमेंट को कहाँ पे है? तो वो है सेक्शन नंबर सेवन में। अब आते हैं हम section number eight. Section number eight बोलता है power to investigate connected offences, मतलब कोई एक जो कि शेड्यूल ऑफेंस में डिफाइन है उसके साथ और दो ऑफेंसेस हैं जो कि शेड्यूल ऑफेंस में डिफाइन नहीं है, तब ये जो ऑफेंस होंगे ये कनेक्टेड ऑफेंसेस होंगे और ये किसी एक ही एक्यूज के द्वारा किए गए हैं। While investigating any schedule offence, अगर कोई शेड्यूल ऑफेंस का इन्वेस्टिगेशन चल रहा हो तो एजेंसी जो है वो इन्वेस्टिगेट कर सकती है और अदर ऑफेंसेस जो कि एक्यूज के द्वारा कमिट किए गए हैं, if offence is connected with the schedule offence, और वो ऑफेंस कनेक्टेड है शेड्यूल ऑफेंसेस से, तब इन एजेंसी के पास पावर होगी। अब आते हैं section number nine. Section number nine में बता दिया गया state government to extend assistance to NIA, मतलब स्टेट गवर्नमेंट जो है वो असिस्ट करेगी NIA को। State government shall extend all assistance and cooperation to the agency for investigation of schedule offence. अपने पूरा असिस्टेंस और पूरा कोऑपरेशन करेगी स्टेट गवर्नमेंट एजेंसी के इन्वेस्टिगेशन और करने के लिए, किस चीज़ के लिए? शेड्यूल ऑफेंस के लिए। अब आते हैं section number ten. Section number ten में power of state government, state government के पास पावर होगा कि वो इन्वेस्टिगेट कर सकता है शेड्यूल ऑफेंसेस को।
Save as otherwise provided in this act, nothing contained in this act shall affect the power of state government to investigate and prosecute any scheduled offence or other offences under any law for the time being in force. तो ये जो बात कही गई है कि जो स्टेट गवर्नमेंट है वो इन्वेस्टिगेट और प्रोसिक्यूट कर सकती है शेड्यूल ऑफेंसेस के लिए या फिर अदर ऑफेंसेस के लिए। ये जो पावर दी गई है स्टेट गवर्नमेंट को, उसमें कोई भी कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा इस एक्ट की वजह से, यही बताया गया है section number 10। It is like a saving clause, जैसे कि हर बेयर एक्ट में एक सेविंग क्लॉज होता है, वैसे ही ये भी एक सेविंग क्लॉज है सेक्शन नंबर 10। तो आपके लिए इंपॉर्टेंट सिर्फ और सिर्फ सेक्शन नंबर 8 है जो कि पूछा जा सकता है, और सेक्शन नंबर 6 और 7 है। तो ये आप अच्छे से याद रखिएगा क्योंकि इनमें से क्वेश्चन बनने के चांसेस रहेंगे प्री पॉइंट ऑफ व्यू से।
चैप्टर नंबर 4 जो कि डील करता है स्पेशल कोर्ट से। Chapter 4 special courts, section number 11। Section number 11 में बताया गया power of central government to constitute special court. Central government के पास पावर होगा कि वो स्पेशल कोर्ट का गठन कर सकती हैं। वहीं जब आते हैं तो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर है कि वो नो-, नोटिफिकेशन से ऑफिशियल गैजेट में किसके ट्रायल के लिए, शेड्यूल ऑफेंसेस के ट्रायल के लिए एक से ज़्यादा Special Courts का गठन करेंगी। तो ये है सेक्शन नंबर 11। क्लॉज 2 में बताया गया है कि अगर कोई भी क्वेश्चन अराइज होता है जुरिस्डिक्शन को लेकर स्पेशल कोर्ट का, तो वो किसको रिफर किया जाएगा, तो वो सेंट्रल गवर्नमेंट को ही रिफर किया जाएगा। Whose decision in the matter shall be final. Central government का जो डिसीजन होगा वो फाइनल होगा। तीसरा क्लॉज ये बोलता है special court shall be presided over by, किसके द्वारा स्पेशल कोर्ट प्रिसाइड किया जाएगा, तो बाय अ जज appointed by central government on recommendation of chief justice of high court. High court के chief justice of high court के रिकमेंडेशन पे सेंट्रल गवर्नमेंट इसको अपॉइंट करेगी। क्लॉज 4 में बताया गया एजेंसी may make an application to chief justice of high court for appointment of जज to preside over special court. जो National Investigation Agency जो हमने देखा वो एप्लीकेशन लगाएगी किसको, chief justice of India high court को, कि स्पेशल कोर्ट में जज का प्रेसिडाइड, प्रिसाइड करने के लिए एक जज को अपॉइंट किया जाए। तो ये था क्लॉज 4। अब आते हैं हम इसके क्लॉज 5 में। क्लॉज 5 में बोलता है ऑन रिसिप्ट ऑफ एप्लीकेशन, जैसे ही ये एप्लीकेशन मिलेगा तो chief justice of high court जो होंगे वो 7 दिन से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, 7 दिन के अंदर अंदर रिकमेंड करेंगे एक name of a जज for the appoint, for being appointed to preside over the special court. Central government जो है वो क्लॉज 6 में अपॉइंट कर सकती है एडिशनल या फिर एडिशनल जजेस को स्पेशल कोर्ट के लिए। स्पेशल कोर्ट में एडिशनल जज और एडिशनल जजेस को भी अपॉइंट कर सकती है on recommendation of chief justice of high court के कारण।
क्लॉज सेवन बता दिए गए जो भी पर्सन अपॉइंट किया जा रहा है वो क्वालिफाइड होगा एज अ जज और एडिशनल जज of special court unless before the appointment वो या तो सेशन जज होगा या तो एडिशनल सेशन जज होगा। कोई भी स्पेशल कोर्ट में अपॉइंटमेंट के लिए उसको मिनिमम सेशन जज या फिर एडिशनल सेशन जज होना ज़रूरी है। उसके बाद ये बता दिया गया है, अब जो क्वेश्चन है वो सेक्शन नंबर नाइन से सिंपली पूछा जाएगा कि स्पेशल कोर्ट का गठन कहाँ पे हुआ है। तो सेक्शन नंबर 11 में स्पेशल कोर्ट का गठन हुआ है। अब आते हैं हम सेक्शन नंबर 12 में। सेक्शन नंबर 12 में बता दिया गया place of sitting. Place of sitting क्या होगा, तो स्पेशल कोर्ट कहाँ बैठेगा? स्पेशल कोर्ट में ऑन इट्स ओन मोशन और on the application made by public prosecutor and if it considers it expedient और desirable sit for any of its proceeding in any place other than its ordinary place of sitting. Special court क्योंकि ये सेशन जज और एडिशनल सेशन जज है तो हर डिस्ट्रिक्ट में एक ऐसे, अ, सेशन कोर्ट होता है, वहाँ पे ये बैठते हैं। बट अगर ये उसको लगता है ओन मोशन या फिर एप्लीकेशन लगाया जाता है PUBLIC PROSECUTOR के द्वारा और ये एक्सपीडियंट या फिर डिज़ायरेबल लग रहा है कि अब यहाँ पे ना बैठ के कहीं और बैठना सही होगा, तब फॉर एनी प्रोसीडिंग, किसी पर्टिकुलर प्रोसीडिंग के लिए भी कहीं और भी बैठा जा सकता है, एट एनी प्लेस, कहीं पे भी बैठे सकते हैं other than ordinary place of sitting. Ordinary place of sitting से हट के कहीं भी वे बैठ सकते हैं। अब आते हैं क्लॉज नंबर 13 में, सेक्शन नंबर 13 में। सेक्शन नंबर 13 डील करते हैं Jurisdiction of Special Court से। Jurisdiction of special court क्या बोलता है? Notwithstanding anything contained in the code, every schedule offence, जो भी शेड्यूल ऑफेंसेस हैं जो कि इन्वेस्टिगेट किए जा रहे हैं एजेंसी के द्वारा, उनका trial only by special court ही किया जाएगा। जो भी इन्वेस्टिगेशन होगा एजेंसी के द्वारा उसका ट्रायल कौन करेगा, तो वो स्पेशल कोर्ट करेगा।
और वहीं पे सेक्शन 13 का जो क्लॉज 2 है वो क्या बोलता है? सेक्शन 13 क्लॉज 2 में बताया गया है कि if having regard to exigencies of situation prevailing in the state, अगर स्टेट में ये पॉसिबल नहीं हो पा रहा है कि फेयर, इम्पार्शियल और स्पीडी ट्रायल नहीं हो पा रहा है, या फिर not feasible to have trial without occasioning the breach of peace और grave risk to the safety of the accused, या फिर फिजिबल नहीं है कंडक्ट कर पाना trial without occasioning breach of peace, अगर ट्रायल कंडक्ट होगा तो ब्रीच ऑफ पीस हो सकता है, या फिर ग्रेव रिस्क है सेफ्टी ऑफ एक्यूज्ड को लेके या विटनेसेस को लेके, तब PUBLIC PROSECUTOR और जज ऑफ द स्पेशल कोर्ट और देम, एक्यूज की सेफ्टी, विटनेस की सेफ्टी, PUBLIC PROSECUTOR या फिर जज की सेफ्टी को लेके पर फिजिबल नहीं हो पा रहा है वहाँ पर ट्रायल करना, या फिर not otherwise in the interest of justice, या फिर इंटरेस्ट ऑफ जस्टिस पे नहीं है, तब क्या होगा? तब जो सुप्रीम कोर्ट है वो ट्रांसफ़र करेगा उस केस को pending before special court to any other special court within that state और इन एनी अदर स्टेट।
ये इंपॉर्टेंट है। 13 के क्लॉज 2 में सुप्रीम कोर्ट के पास ट्रांसफ़र करने का पावर है किसी भी एक स्पेशल कोर्ट ऑफ एक स्टेट से लेकर दूसरे स्टेट के स्पेशल कोर्ट में। और वहीं जब आते हैं हाई कोर्ट के पास, वहीं हाई कोर्ट के पास भी ट्रांसफ़र का पावर है। Any case pending before special court situated in that state और to any other special court within the state, मतलब स्टेट टू स्टेट ट्रांसफ़र करना है तो ये पावर हाई कोर्ट के पास है, और अगर एक स्टेट से दूसरे स्टेट भेजना है तो वो सुप्रीम कोर्ट के पास है। और ये पावर एक्सरसाइज सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट कैसे करेंगे, तो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट को एप्लीकेशन लगाया जाएगा किसके द्वारा, सेंट्रल गवर्नमेंट या फिर पार्टी इंटरेस्टेड के द्वारा, तो तभी वो उस केस को ट्रांसफ़र करेंगे। अब आते हैं हम सेक्शन नंबर 14 में। सेक्शन नंबर 14 क्या बोलता है, power of special court with respect to other offences. Special court के क्या पावर होंगे अदर ऑफेंसेस को लेके। जब भी इस एक्ट के अंतर्गत कोई ऑफेंस का Trial किया जा रहा हो स्पेशल कोर्ट के द्वारा, तब वो अगर कोई अदर ऑफेंस एक्यूज के द्वारा किया गया है तो उसको भी चार्ज करके Trial किया जा सकता है सेम Trial में। यही बताया गया सेक्शन नंबर 14 में। और वही स्पेशल कोर्ट क्या कर सकता है, उस एक्यूज को उस अदर जो चार्ज लगा है उसके लिए सेंटेंस भी पास कर सकता है और पनिशमेंट भी दे सकता है। अब आते हैं हम सेक्शन नंबर 15 में। सेक्शन नंबर 15 में बताया Public Prosecutor के बारे में। Public Prosecutor का अपॉइंटमेंट कौन करेगा, तो सेंट्रल गवर्नमेंट करेगी। सेंट्रल गवर्नमेंट अपॉइंट कर सकती है Public Prosecutor को और एडिशनल Public Prosecutor को या फिर वन और मोर पर्सन्स को। और साथ ही साथ स्पेशल Public Prosecutor का भी अपॉइंटमेंट करेगी कौन, सेंट्रल गवर्नमेंट। क्लॉज 2 में बता दिया कि इनकी क्वालिफिकेशंस क्या होंगी, तो क्वालिफिकेशन में बता दिया कि चाहे वो Public Prosecutor हो, चाहे एडिशनल Public Prosecutor हो, चाहे स्पेशल Public Prosecutor हो, सभी के लिए practice as an advocate for not less than 7 year होना ज़रूरी है, मतलब 7 साल का एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है। उसके बाद आते हैं क्लॉज 3 में। एवरी पर्सन जो भी अपॉइंट होगा, Public Prosecutor, Additional Public Prosecutor या फिर special Public Prosecutor within the meaning of clause two U of the code, मतलब जो सी आर पी सी के क्लॉज टू यू में बताया गया है वही मीनिंग के हिसाब से इसको डील किया जाएगा। अब आते हैं सेक्शन नंबर 16 में। सेक्शन नंबर 16 क्या बोलता है, section number 16 procedure and power of special court. क्या प्रोसीजर होंगे और क्या पावर होंगे स्पेशल कोर्ट को, तो यहाँ पे बता दिया गया है स्पेशल कोर्ट जो है वो कॉग्निजेंस लेने का पावर इसको दे दिया गया है। May take cognizance in any offence without the accused being committed it for trial upon receiving a complaint of facts that constitute such offence or on police report of such fact. तो यहाँ पे स्पेशल कोर्ट के पास पावर है। जनरली हम सीआरपीसी में देखते हैं कि सेशन कोर्ट के पास पावर नहीं होता तो वो कॉग्निजेंस नहीं ले सकता, उसको हमेशा और हमेशा कमिटेड, कमिटल किया जाता है Trial कोर्ट या फिर जो मजिस्ट्रेट कोर्ट के द्वारा।
तो जो स्पेशल कोर्ट है यहाँ पे इनको ये शक्ति दे दी गई है कि आप कॉग्निजेंस ले सकते हैं और कंप्लेंट में भी ले सकते हैं और साथ ही साथ पुलिस रिपोर्ट में भी ले सकते हैं, यहाँ पे कमिटल की ज़रूरत नहीं है। तो ये सेक्शन 16 का जो ये फर्स्ट क्लॉज है इंपॉर्टेंट है। अब आते हैं सेक्शन नंबर 16 के क्लॉज 2 में। सेक्शन 16 के क्लॉज 2 में बता दी गई जो स्पेशल कोर्ट है वो जो ऑफेंस ट्रायबल है किससे, imprisonment for not exceeding 3 years, मतलब 3 साल से ज़्यादा के अपराध नहीं है, मतलब बिलो 3 इयर्स है या फिर फाइन है या फिर बोथ है। यहाँ पे जब स्पेशल कोर्ट ऐसे ऑफेंसेस को ट्राई करेगा तो notwithstanding anything content in section 260 और सेक्शन 262, मतलब ये दो सेक्शन में कुछ भी लिखा हो उससे फ़र्क नहीं पड़ता। स्पेशल कोर्ट उन ऑफेंसेस को जो कि 3 साल से कम के हैं उनको ट्राई करेगा इन अ समरी वे और in accordance with the procedure prescribed in 263 to 265, जो प्रोसीजर सेक्शन 263 टू 265 है सीआरपीसी का, उसके हिसाब से ट्राई करेगा ये स्पेशल कोर्ट। अब आते हैं हम सेक्शन नंबर 17 में। सेक्शन नंबर 17 बात करता है Protection of witnesses को लेकर। तो यहाँ पे बताया गया है कि स्पेशल कोर्ट रिकॉर्ड कर सकता है राइटिंग में और किसी भी विटनेस को इन कैमरा ट्रायल के लिए इन कैमरा प्रोसीडिंग कर सकता है स्पेशल कोर्ट अगर चाहे तो। उसके बाद अगर कोई एप्लीकेशन लगाया जाता है विटनेस के द्वारा, if any proceeding before it या फिर PUBLIC PROSECUTOR अगर एप्लीकेशन लगाता है कि जो विटनेस की जो लाइफ है वो डेंजर में है, life of such witness is in danger, तब स्पेशल कोर्ट रिकॉर्ड करेगा उस रीज़न को इन राइटिंग। उसके बाद उसकी आइडेंटिटी और एड्रेस को रिवील नहीं किया जाएगा उस विटनेस की। अब आते हैं क्लॉज 3 में, और क्या क्या क्लॉज 2 का जो और क्या क्या पर्टिकुलर्स को वो स्पेशल कोर्ट कर सकता है, मतलब ऐसे कौन कौन से प्रिवेंशन है वो ले सकता है विटनेस के लिए। तो होल्ड कर सकता है प्रोसीडिंग को at a place decided by the special court, कहीं भी, भी वो प्रोसीडिंग को हेल्ड कर सकता है। अवॉइड करेगा mention of name and address of the witness in its orders और जजमेंट्स और इन रिकॉर्ड्स और इन केस एसेसिबल टू पब्लिक, मतलब अपने जजमेंट और ऑर्डर्स में उस विटनेस का नाम नहीं लिखेगा। Issue any direction for securing that the identity and address of the witness and not are not disclosed, मतलब जो आइडेंटिटी और एड्रेस होगा उस विटनेस का उसको डिस्क्लोज नहीं किया जाएगा। तो ये सारे जो प्रिवेंशंस हैं वो स्पेशल कोर्ट ले सकता है विटनेस को प्रोटेक्ट करने के लिए। और अगर कोई इस, पर, कोई भी पर्सन अगर इस डिसीजन को कॉन्ट्रावीन करता है तो उसको इम्प्रिजनमेंट दी जाएगी एक्सटेंड अप टू 3 इयर्स और फाइन विच में एक्सटेंड टू 1000 रुपीज़। अब आते हैं हम सेक्शन नंबर 14 में। सेक्शन नंबर 14 क्या बोलता है? सेक्शन नंबर 14 में बताया गया है Sorry section number 18, section number 18 में बताया गया है सैंक्शंस फॉर प्रोसिक्यूशन, क्या क्या सैंक्शन लगाए जाएंगे फॉर प्रोसिक्यूशन। सेक्शन 18 में जो है no prosecution suit और any other legal proceeding shall be instituted in any court of law except with the previous sanction of central government. मतलब कोई भी प्रोसिक्यूशन, सूट या फिर कोई भी लीगल प्रोसीडिंग इंस्टीट्यूट नहीं की जाएगी जब तक सेंट्रल गवर्नमेंट का सैंक्शन नहीं ले लिया जाता। Against any member of the agency, किसी भी एजेंसी के मेंबर के खिलाफ कोई भी सूट, प्रोसिक्यूशन या फिर लीगल प्रोसीडिंग चालू नहीं की जाएगी जब तक सेंट्रल गवर्नमेंट की परमिशन या फिर प्रीवियस सैंक्शन ना हो। अब आते हैं हम सेक्शन नंबर 19 में। सेक्शन नंबर 19 में बताया है trial by special court to have precedence. The trial under this act of any offence by special court shall be held on day to day basis on all working days and have precedence over the trial of any other case against the accused in any other court. तो यहाँ पे बता दिया गया है कि जो ट्रायल होगा वो डे टू डे बेसिस होगा और अगर सारे वर्किंग डेज पे होगा और अगर कोई और दूसरे कोर्ट पे भी इसका केस चल रहा हो तो उसके ऊपर प्रोसीड करेगा, मतलब इस कोर्ट का ट्रायल प्रिसाइड करेगा ओवर अदर कोर्ट्स, मतलब उसको यहाँ पे आना ज़रूरी है, मैंडेटरी है। अब आते हैं सेक्शन नंबर 20 में, power of transfer cases to regular courts. ये एक ट्रांसफ़र का पावर है जहाँ कहीं पे भी after taking cognizance of offence, अगर कॉग्निजेंस ले लिया गया ऑफेंस का स्पेशल कोर्ट के द्वारा, और स्पेशल कोर्ट को फिर ओपिनियन ये लगता है कि वो ऑफेंस इसके द्वारा ट्राइबल नहीं है तब, या फिर इसके पास जुरिस्डिक्शन भी नहीं है, तब स्पेशल कोर्ट क्या करेगा, उसको रेगुलर कोर्ट को सेंड कर देगा, हैविंग जिसके पास ये जुरिस्डिक्शन हो उस चीज़ को ट्रायल करने का। तो ये था सेक्शन नंबर 20। तो सेक्शन नंबर 20 आपको प्री पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जा सकता है आपके प्री में। अब आते हैं हम सेक्शन नंबर 21 में। सेक्शन नंबर 21 अपील, ये बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है, यहाँ से हमेशा क्वेश्चन बनते हैं। तो अपील में बता दीजिए कि जो स्पेशल कोर्ट है उसकी अपील कहाँ जाएगी, तो उसकी अपील जाएगी हाई कोर्ट में, from both of facts of और ऑन लॉ, मतलब क्वेश्चन ऑफ फैक्ट्स और क्वेश्चन ऑफ लॉ पे दोनों पे अपील जाएगी स्पेशल कोर्ट की, कहाँ, हाई कोर्ट में सीधे सीधे। और कितने दिन के अंदर जाएगी, तो every appeal shall be preferred within 30 days. ये इंपॉर्टेंट है, आप 30 डेज को इंपॉर्टेंट मार्क कीजिए क्योंकि 30 डेज के अंदर आपको अपील करनी होगी। अब जो अपील गई है हाई कोर्ट में वो हमेशा और हमेशा टू बेंच, टू जजेस की जो बेंच होती है उसके द्वारा सुनी जाएगी और उस अपील को डिस्पोज ऑफ किया जाएगा 3 महीने के अंदर from the date of admission. तो ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि 3 महीने के अंदर अंदर अपील का डिस्पोजिशन, डिस्पोजल होना ज़रूरी है। अब आते हैं हम सेक्शन नंबर 22 में। सेक्शन नंबर 22 में बताया है power of state government to constitute special courts. तो जो सेक्शन नंबर 22 है वो ये बताता है कि जो स्टेट गवर्नमेंट है उसके पास ये पावर होगा कि वो एक से ज़्यादा स्पेशल कोर्ट का कॉन्स्टिट्यूशन या फिर गठन करेंगी।
अब आते हैं हम चैप्टर नंबर फाइव मिसलेनियस पे। मिसलेनियस में बता दिया गया सेक्शन नंबर ट्वेंटी थ्री में power of high court to make rules. ये हाई कोर्ट के पास पावर होगा कि वो रूल्स बनाने की शक्ति उनके पास होगी in relation to special court within its territory. अब आते हैं section number twenty four power to remove difficulties. Miscellaneous chapter में जनरली हेडिंग ही इंपॉर्टेंट रहती है, तो सेक्शन ट्वेंटी थ्री की आप हेडिंग याद कर सकते हैं। सेक्शन ट्वेंटी फोर में बता दिया गया power of to remove difficulties, अगर कोई भी डिफिकल्टीज इस प्रोविजंस में दिखती है तो सेंट्रल गवर्नमेंट उसको रिमूव करेगा। अब आते हैं सेक्शन नंबर ट्वेंटी फाइव में। सेक्शन नंबर ट्वेंटी फाइव में power to make rules, rules बनाने की शक्ति किसके पास है? तो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है सेक्शन नंबर ट्वेंटी फाइव में। Section number twenty six laying of rules, जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट रूल बनाएगी उसको तीस दिन के अंदर हाउस ऑफ पार्लियामेंट में ले बिफोर करेगी। तो ये था सेक्शन नंबर ट्वेंटी सिक्स। तो यहाँ तक हमने पूरा पढ़ लिया है। अब हम आगे चलते हैं। ये हम पढ़ रहे हैं अब शेड्यूल के बारे में। हमने अभी तक एक्ट में पढ़ा था शेड्यूल ऑफेंसेस। तो शेड्यूल ऑफेंसेस क्या होते हैं? तो जो ऑफेंसेस शेड्यूल में डिफाइंड है। अब ये कौन कौन से ऑफेंसेस हैं तो जो शेड्यूल में डिफाइंड है, इसमें से भी क्वेश्चन बन सकते हैं। तो शेड्यूल में कौन कौन से एक्ट डिफाइंड है जिनके अंदर ऑफेंसेस अगर होते हैं तो वो उसका रिसर्च, उसका इन्वेस्टिगेशन कौन करेगा? NIA करेगी, National Investigation Agency करेगी। तो पहला है एटॉमिक एनर्जी एक्ट, फिर दूसरा यूएपीए unlawful activities prevention act, anti hijacking act, suppression of unlawful act against safety of civil aviation act, SAARC convention के अंतर्गत अगर कोई भी एक्ट होता है तो suppression of unlawful act against safety of maritime navigation and fixed platform on continental shelf act, weapons of mass destruction and their delivery systems, chapter number six of Indian penal code. यहाँ पे पूछा जा सकता है कि चैप्टर नंबर सिक्स का इन्वेस्टिगेशन कौन करता है, तो NIA करती है। और वहीं सेक्शन नंबर फोर्टीन फोर एटी नाइन ए से लेकर फोर एटी नाइन ई तक जो कि काउंटरफीट बैंक नोट्स को लेकर जो बात की जाती है उसका इन्वेस्टिगेशन कौन करता है, तो उसका इन्वेस्टिगेशन भी NIA ही करेगी। तो ये जो ऑफेंस अगेंस्ट स्टेट है और ऑफेंस अगेंस्ट जो बैंकिंग नोट्स होते हैं तो उनका इन्वेस्टिगेशन कौन करता है, तो NIA करेगी। ये एक इम्पॉर्टेंट है, यहाँ से आपसे का क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो ये था हमारा पूरा NIA act, national investigation agency act 2008। तो अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। Thank you.